बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी youtube फैमिली कैसी है? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह की रहमत से होंगे, अपने अपने गालिब ज़मान में होंगे। Welcome Fashionable Clothing। चलते हैं वीडियो की तरफ। आज मैं आपके लिए बहुत प्यारी recipe लेकर आई हूँ। ईद आ रही है, मैंने कहा सब कुर्बानी देते हैं ईद के हवाले से। आज मैं लेकर आई हूँ kaleji masala recipe, बहुत मज़े की, बहुत टेस्टी, चंद मिनटों में बनने वाली। जो जो साहब मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा वॉच करें, कमेंट कर मुझे बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट कर मुझे ज़रूर बताना। ये देखो माशा इसकी खूबसूरती बहुत ज़्यादा मज़े की, बहुत टेस्टी है। ये आप बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। आगे जाकर मैं बकरे की kaleji की भी recipe लेकर आऊँगी, जैसे कोई कुर्बानी देता है वैड़े की, वो उसकी भी kaleji की recipe लेकर आऊँगी। ये एक कप मैंने दही का लिया है, इसको आपने ले लेना है। इसके साथ एक चम्मच मैंने लिए सुरख मिर्च पीठी हुई, आपने वो ले लेनी है। सुरख मिर्च बिल्कुल दादर डालनी, जो से हम साग में डालते हैं वो नहीं लेनी। एक चम्मच मैंने लिया ज़ीरा पाउडर, ये मैंने एक चम्मच डाली ज़ीरा पाउडर, ठीक है। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी एक चम्मच सूखा धनिया। आपके पास ज़्यादा पीठा हुआ है तो वो आप वो ले लें, यानी आप इसको घर में ग्राइंड कर लें तो वो भी चल जाता है। एक चुटकी मैंने ली है हल्दी, इसको मैंने अच्छे से मिक्स करना है। इसको अच्छे से मैंने मिक्स करना है। मिक्स कर कर तो इसके अंदर मैंने इसके अंदर जो सी डली बनती है वो बिल्कुल नहीं रखनी। दही आप छान लीजिए, आपकी काफ़ी दिनों की है, आपने नहीं लिए तो वो भी। ये chicken की मैंने kaleji ली है, इसके पीस काटने वाले ने ऐसे ही काटे, बहुत बड़े बड़े ना। इसको मैंने कहा था काट दो, कहता नहीं ये ज़्यादा गुल जाती है, तो मैंने इसलिए ना बड़ी ली है, थोड़ी सी डाल ली, पीस कर लिए। इसके अंदर मैंने ये जो सा आपने मसाला पेस्ट तैयार किया था वो मैं इसके अंदर डाल दिया। अब इसको मैं करूँगी मिक्स बहुत अच्छे से, सब के ऊपर ये मसाला लग जाए। ये मैंने आधा कप इसके अंदर डाला है तेल, इसको अच्छे से गर्म होने देना है अपने। जब ये गर्म होगा, ये दो प्याज मैंने लिए हैं, थोड़े से एक बड़े एक छोटे, इसको हमने बारीक बारीक काटना है, लंबा लंबे लंबे नहीं काटने। इसको मैंने इतना ही ब्राउन करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। जो से बंदे कहते हैं हमारी kaleji का काली होगी ये, ये काली क्यों हो जाती है, इसका शोरा काला होता है, इसके अंदर छांद आती है, ये जाती नहीं, ठीक है। इस वजह से मैं इतने ही रखे हैं। एक चम्मच मैंने डाले अदरक थोम का पेस्ट। आप जो सी भी kaleji धोते हैं उसके अंदर अदरक थोम का पेस्ट लगाकर उसको 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद उसको अच्छे से धो लें, आपके छांद नहीं आएगी, ठीक है। दो मैंने लिए टमाटर यहाँ से, हाँ जो अदरक थोम का पेस्ट डाला है, उसको हमने तीन से दो या तीन मिनट के लिए भूनना है, उसका जो सा जायका अच्छा हो जाए। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, एक से दो चम्मच डाल लें, अब साथ ही डालना है। अब ये जो से टमाटर इसको हमने अच्छे से गालना है। ये थोड़ा सा टाइम रखूँगी दो मिनट के लिए ना। ये देखो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया। ये मैंने लिए मोटी इलायची जो सी मसाले के अंदर होती है, वहाँ से आप ले लें। मैंने वहाँ से ली अपने मसाले से, आपके पास भी होगी या आपने एक्स्ट्रा रखी है वो भी ले लें। इनकी सब चीज़ें की डिस्क्रिप्शन मैं नीचे दे दूँगी, आप वहाँ से देख लें इन बॉक्स में। ये जो सी मैंने फ्रिज के अंदर रखी थी ना एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए, सॉरी मैं भूल गई थी बताना आपको, ये मैं आधे घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रखी थी, तो वो मैंने इसके अंदर डाल दी। इसके अंदर कोई नमक नहीं मैंने ऐड किया, कुछ नहीं किया, वो मैं आगे जाकर बताती हूँ वो मैंने क्यों नहीं किया। ये kaleji भी पानी छोड़ेगी, ये दही भी पानी छोड़ेगी, देखा आपने, इसके साथ ये सब कुछ तैयार हो जाएगा माशाल्लाह। ये देखो पानी जरा उसने छोड़ा था, kaleji ने भी दही ने भी, वो सूख चुका है। ये माशाल्लाह एक किस्म की आधे से ज़्यादा हमारी तैयार हो चुकी है। जितना भी हमने ये kaleji बनाने के लिए सामान लिया है, सारी मेहनत हमारी मसाले के ऊपर हुई है। आपने ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत मसाले के ऊपर करनी है, ज़्यादा गोल्डन आपने प्याज नहीं करना, जितना गोल्डन कहते हैं उतना गोल्डन नहीं करना। ये मैंने डाली है काली मिर्च आधा चम्मच, एक आधा चम्मच मैंने डाला गरम मसाला पीठा हुआ। इसके अंदर मैं डालूँगी अब नमक, जो सा मैंने नमक पहले नहीं ऐड किया वो भी मैंने एक चम्मच लिया, जो सा मैंने वो सुरख मिर्च का डाला है। इसको मैंने करना है अच्छे से मिक्स। ये हम मैं अब डालूँगी खुशबुएँ जो से ये recipe के अंदर आएंगी तो बहुत मज़े की, बहुत टेस्टी ये kaleji बनेगी, जैसे ईद आ रही, ईद के हवाले से, ठीक है। ये मैंने मिर्चें ली हैं, लंबी लंबी काट ली हैं इसको, थोड़ी सी मैंने अदरक ली है, वो भी मैंने लंबी लंबी काट ली, इसके अंदर डालूँगी। इसके अंदर मैंने डाल दिया धनिया, वो भी देखो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़े की, बहुत टेस्ट की। इसका जायका देखकर ऐसे लग रहा है जैसे वाकई मज़े की बनी है, वो तो खाएंगे पता चलेगा। ये शोरे वाली बनाए तो फ़ायदा नहीं होता। इसके अंदर मैं डालूँगी नमक, पहले मैं चेक कर लूँ कैसी बनी है ना। अब मैं डालूँगी इसके अंदर नींबू थोड़ा सा ना, लेमन जूस डालूँगी। आप भी इसके अंदर डालना, कहना ये था तो क्या है वो दूसरा दिया। ये हमारी kaleji हो चुकी है तैयार माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। क्या इसका कलर है, कितनी माशाल्लाह अच्छी लग रही। आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, कमेंट कर मुझे बताना। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।